Hello everybody, the story of my life, Helen Keller, chapter 19 शुरू करते हैं। हेलन रेडक्लिफ में प्रवेश के लिए गिलमन स्कूल जो मैं उसमें पढ़ाई करती थी, उसने फर्स्ट ईयर बहुत ही आसानी से सफलतापूर्वक पार कर लिया था, पूरा कर लिया था और सेकेंड ईयर में होप के साथ और एक डेडिकेशन के साथ एडमिशन लिया था। मिस्टर गिलमन ने उसे एडवाइस दी थी कि वो सेकेंड ईयर में की पढ़ाई के लिए मैथ्स मेन सब्जेक्ट के रूप में सिलेक्ट करे। तो सेकेंड ईयर के पढ़ाई के लिए उसने मैथ्स यानी कि गणित, बीज गणित, रेखा गणित, भौतिक विज्ञान, खगोल शास्त्र यानी एस्ट्रोनॉमी, ग्रीक और लैटिन का सब्जेक्ट सिलेक्ट किया था। साल की शुरुआत में ही हेलन को प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा। उसके पास बीज गणित और रेखा गणित की उभरी हुई बुक्स नहीं थी, तो उसके लिए रेखा गणित के चित्रों को समझना और बीज गणित के क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत ही मुश्किल काम था। क्लासेस बहुत बड़ी होती थी और टीचर के इंस्ट्रक्शन को समझने की कोई व्यवस्था नहीं थी। उसे इस बात का पता नहीं चल पाता था कि टीचर्स ने बोर्ड पर क्या डायग्राम बनाया था और क्वेश्चन किस तरह सॉल्व किया जाता था। मिस सलीवन क्वेश्चन पर तारों की मदद से रेखा गणित के डायग्राम्स बनाकर उसे समझाने की कोशिश करती, लेकिन हेलन को ऐसा अनुभव होता था कि शायद मिस सलीवन को ही गणित में कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा। उसे इस बात का दुख होता था कि उसके कारण मिस सलीवन को दोष दिया जाता था कि कभी-कभी वो हिम्मत हार जाती थी। कुछ वीक्स बाद उसको उभरी हुई बुक्स और ज़रूरी अप्रेंटिस एटसेट्रा अवेलेबल कराए गए, तो उसके लिए पढ़ाई आसान हो गई और उसने अपनी बहुत सी कठिनाइयों पर कंट्रोल पा लिया। लेकिन अभी एक ऐसी घटना घटित हुई जिसने उसे मिस सलीवन को परेशान कर दिया। मिस्टर गिलमैन, जिसके विद्यालय में रहकर हेलन रेडक्लिफ के लिए तैयारी कर रही थी, मिस सलीवन से इस बात पर झगड़ने लगी। वो उससे हेलन से ज़्यादा मेहनत करा रही थी, जिसका उस पर उल्टा प्रभाव पड़ रहा है। ज़्यादा मेहनत करा रही थी जिस पर हेलन, मतलब उसका जो रिएक्शन है वो उल्टा हो रहा है, जो रिजल्ट उल्टा मिल रहा है। फर्स्ट ईयर में हेलन की सफलता को देखकर यह पक्का हो गया था कि वो दो साल में रेडक्लिफ की तैयारी पूरी कर सकती थी। लेकिन बाद में मिस्टर गलिमन गिलमन ने ये टाइम ड्यूरेशन बढ़ाकर तीन साल कर दी, जबकि हेलन अपना कोर्स क्लास के दूसरे स्टूडेंट के साथ दो साल में पूरा कर रेड क्लिफ जाना चाहती थी। बाद में मिस्टर गिलमैन और मिस सलिवन को गिलमैन में मतभेद बढ़ गए, प्रॉब्लम्स बढ़ गई और हेलन की मदर ने उसे और उसकी छोटी बहन को मिल्ड्रेड को गिलमैन स्कूल से वापस ले लिया। उसकी एजुकेशन के लिए एक योग्य अनुभवी टीचर को सिलेक्ट किया गया, जो घर पर आकर हेलन को पढ़ाता और एजुकेशन से रिलेटेड उसकी प्रॉब्लम्स को सोल्व करता था। इससे हेलन का काम काफ़ी कुछ आसान हो चुका था। हेलन को एग्ज़ाम में भी कई प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा। कॉलेज में ऑफिशियल्स ने मिस सलीवन को एग्ज़ाम क्वेश्चन पेपर पढ़कर सुनाने की परमिशन नहीं दी और जिन व्यक्तियों को इस काम के लिए सिलेक्ट किया गया था वो उसके लिए बिल्कुल अनजान थे और उससे इस प्रकार बता नहीं सकते थे जिससे वो समझ पाती थी। इससे अलावा भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना हेलन को करना पड़ा, लेकिन प्रॉब्लम्स को पार करते हुए उसने अपना अपनी पढ़ाई जारी रखी, पूरी करी और एग्ज़ाम में सफलता प्राप्त की।